नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी YouTube channel Prakash edutech में। UP Scholarship 2023-24 बड़ी खुश न्यूज़ मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। बड़ी खुशखबरी है कि अब एनआईसी से फॉर्म वेरीफाई होने का वक्त आ चुका है, यानी कि अब आप लोगों का जो भी फॉर्म था, आपने जो भी करेक्शन किया और जो भी यूनिवर्सिटी में दिक्कत थी, यूनिवर्सिटी के डाटा में दिक्कत थी, वो तमाम सारी चीज़ें एनआईसी की तरफ से वेरीफाई किया जा रहा है और बहुत जल्द आप लोगों के फॉर्म पर अंतिम निर्णय आ जाएगा, यानी कि आपके फॉर्म को डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी के द्वारा वेरीफाई कर दिया जाएगा। इसके अलावा आज ताबड़तोड़ रिजेक्ट होंगे ऐसे फॉर्म। जी हाँ, कौन से वो फॉर्म रहने वाले हैं? चार ऐसे फॉर्म जो आज आज से काफ़ी ज़्यादा संख्या में रिजेक्ट होंगे। साथ ही फ्रेश रिन्यूअल के सभी छात्रों के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट क्या बात है, वो बातें भी मैं बताने वाला हूँ। वीडियो को टिल एंड तक वॉच करना। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो या पहली बार वीडियोस को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करना, जिससे कि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो फिर देरी किस बात की, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी जानकारी। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि लगभग मैंने 12 कमेंट्स को पिक किया है, उसको मैं एट the last reply करूंगा वीडियो में, ज़रूर से देखना, मे भी उसमें आपका भी सवाल छुपा हो। यहाँ पे आप देखो कि एनआईसी द्वारा स्क्रूटनी किया जाना, ये तमाम सारी चीज़ें आप देख सकते हो कि कब से कब तक होनी है। और आप अगर देखोगे तो छात्रों द्वारा सही किए गए डाटा को जमा करना संस्थान में, इसका डेट था 17 फरवरी तक, चलो ये डेट भी था। अब एनआईसी द्वारा पुनः स्क्रूटनी करना, यानी कि 19 फरवरी से लेके 26 फरवरी 2024 तक छात्र द्वारा सही किए गए संदेहास्पद डाटा को एनआईसी की राज्य इकाई में विभिन्न बिंदुओं पर पुनः निरीक्षण किए जाना, यानी कि परीक्षण किए जाना। अब आपके फॉर्म को एक बार फिर से एनआईसी टेस्ट करेगा, चेक करेगा, और अगर आपका फॉर्म वेरीफाई करने के योग्य है, सारी चीज़ें दुरुस्त हैं, तो आपका फॉर्म 26 फरवरी के इर्द गिर्द या उसके बाद कभी भी वेरीफाई किया जा सकता है। और आपको फॉर्म में देखने को मिलेगा कि डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी के द्वारा आपके फॉर्म को वेरीफाई कर दिया गया है। बाकी यहाँ पे आप देखिए कि जनपदी समिति द्वारा अवशेष शुद्ध एवं अशुद्ध डाटा लाक किए जाना, यानी कि आपका डाटा मतलब सही है, नहीं सही है, रिजेक्ट हो रहा है, जो भी समस्या है उस चीज़ का लास्ट डेट क्या है, 12 मार्च मेरे दोस्त। तो 26 तक आपका क्या होगा कि आपका जो भी कह सकते हैं कि डाटा है वो एनआईसी के द्वारा देखा जाएगा, उसका निरीक्षण किया जाएगा। उसके बाद 12 मार्च तक आपका पैसा जो है, आपको सबसे पहला काम किया जाएगा कि आपके फॉर्म को या तो रिजेक्ट या तो वेरीफाइड डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से हर हाल में कर दिया जाएगा। उसके बाद दिन आफ्टर उस आपको पैसा जो है वो मिलेगा। पैसा कब तक मिलेगा इसका भी डेट आ चुका है कि 22 मार्च तक आप लोगों को धनराशि आपके खाते में भेज दी जाएगी। आप लोग देख लो चीज़ों को, डाटा आप देख सकते हो, सारी चीज़ों को देख सकते हो, अच्छे से समझ जाओ। समझ गए? चलिए अब आपको अपना स्टेटस कहाँ से देखना है और जो आपने करेक्शन किया है वो सही हुआ कि नहीं, चलिए उस पर।
UP scholarship का स्टेटस देखना हो या फिर UP Scholarship का करेक्शन करना हो, क्रोम पर C M help dot in type करके सर्च कर देना है, डायरेक्टली होम पेज पे चले आना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि UP Scholarship का स्टेटस दिख रहा है। ये इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और थोड़ा सा एड्स आएंगे उसको कट करना है। उसके बाद सिंपली कुछ नहीं करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे चले आना है। आपको कई सारे लिंक्स मिल जाएंगे, pre matric, post matric, post matric other than inter, fresh renewal, जो सा भी आपका फॉर्म है आपको registration number, date of birth, password डाल के, कैप्चा डाल के सबमिट करना है और अपना स्टेटस देख लेना है। और अगर आपके स्टेटस में ज़रूरत है तो करेक्शन कर लेना है, समझ गए। तो C M help dot in पर विजिट करके आप करेक्शन। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सर मेरा सब वेरीफाई हो गया है बीस दो दो हज़ार चौबीस को, डिस्ट्रिक्ट भी वेरीफाई हो गया है, कब तक scholarship आ सकता है। तो आपके कमेंट से जिन भी छात्रों का अब तक फॉर्म वेरीफाई हो चुका है और वो ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन के छात्र हैं, उन बच्चों का पैसा पंद्रह मार्च के बाद उनके खाते में भेजा जाएगा। दूसरा कि सर scholarship में पिछले ईयर का नंबर चढ़ना था, मार्कशीट के नंबर scholarship नहीं लिख पाए और correction date निकल गई है, क्या करें। देखिए आप ऑफलाइन भी करेक्शन कर सकते हो, प्रीवियस ईयर के रिजल्ट का फोटोकॉपी और जिस भी ईयर के रिजल्ट में दिक्कत है उसका फोटोकॉपी ले जाके कॉलेज में जमा कर दो। चूँकि उसकी भी डेट सत्रह फरवरी थी, निकल चुकी है, लेकिन एक बार जाके जमा कर दो, बात कर लो, मे भी समाधान निकल आए। मेरा डी डब्ल्यू से वेरीफाई हो चुका है तो बहुत अच्छी बात है। जिन छात्रों का भी फॉर्म डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी के द्वारा वेरीफाई कर दिया गया है, उन छात्रों को बिल्कुल निश्चिंत रहना है, उनको कुछ नहीं करना है, उनको सिर्फ इंतज़ार करना है उनके पैसा आने का। पैसा कब आएगा मैंने ऑलरेडी बता रखा है, बाकी जिस दिन आना होगा एक दो दिन पहले वीडियो के माध्यम से भी बता दूंगा। इसलिए मैं बार-बार कहता हूं कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देरी कर रहे हो, विलंब कर रहे हो, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दो, जिससे कोई इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। मैंने जब scholarship फॉर्म भरा तो मार्क्स दूसरा था, लेकिन अब करेक्शन में मार्क्स दूसरा भरा क्योंकि रिजल्ट अपडेट हो गया और कॉलेज वालों ने पुराना मार्क्स ही डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी को भेज दिया। अब मैं क्या करूं कुछ समझ में नहीं आया, प्लीज़ हेल्प मी। देखो आपका नया वाला अगर आ गया है जो रिजल्ट, उसका फ़ोटोकॉपी ले जाके स्टेटस के फ़ोटोकॉपी के साथ कॉलेज में जमा कर दो और कॉलेज वाले को बता दो भैया ऐसा ऐसा समस्या है, आप देख लो। बाकी का क्या होता है कि अगर आपका फॉर्म जो है उसका कॉलेज डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी को आराम से भेज सकता है, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से कॉलेज वालों का अक्सर बातचीत होता रहता है। बाकी का अगर नहीं होता है तो आप खुद ही डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी चले जाओ। जो कि गलती तो हुई है तो खामियाजा उठाना पड़ सकता है, लेकिन अगर अलर्ट रहोगे तो वो भी नहीं करना पड़ेगा। सर करेक्शन की डेट बढ़वा दीजिए प्लीज़। देखिए करेक्शन की डेट बढ़ने को लेकर चांसेस न के बराबर है। मैंने डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी में बात किया तो उन्होंने कहा है कि डेट नहीं बढ़ेगा क्योंकि ऑलरेडी सारी चीज़ें इतना डिले चल रही हैं कि अब मौका दिया तो दिक्कत हो जाएगा। देखो हो सके तो दो तीन दिन के लिए डेट को मतलब पोर्टल को ओपन किया जाए। जैसा भी होगा वीडियो के माध्यम से इत्तला किया जाएगा आपको। सर रिज़ल्ट ही नहीं आया है, कैसे क्या करें? तो रिज़ल्ट नहीं आया तो जितना आया उतने का अपडेट कर देने का ना भाई। करेक्शन तो कर दिया पर कॉलेज के करेक्शन फॉर्म दिया तो प्रिंट तो किया, अब दे सकते हैं।
करेक्शन कर दिया, कॉलेज में नहीं दिया, दे दो, लेकिन कोई मतलब नहीं है। सत्रह फरवरी तक करना था जो भी डॉक्यूमेंट वाला काम। इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो, जिससे कि हर एक वीडियो आप तक टाइम से पहुँचे, आप हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे और आप उस पर समय रहते अमल कर सको। देखो अब समय निकल गया है, बच्चे कितना पछता रहे हैं, इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ, समझ गए। लगभग सत्तर परसेंट ऐसे बच्चे हैं जो अभी भी वीडियोज़ रेगुलर देख रहे हैं मगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं। तो अब गलती यही कर रहे हैं ना भाई, कर दो फटाफट से, जुड़ जाओ हमारे साथ। चलो।